नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेन वंश की। सेन वंश चूँकि मैंने बताया था कि ये क्या थे, कर्नाटक में जब चोल शासकों ने आप आक्रमण किया था तो उन्हीं के साथ में आकर के ये बंगाल में बस गए थे, जो आगे चल करके सेन वंश के नाम से जाने जाते हैं। स्थापना करते हैं तो उन जाने जाते हैं। वो कहते हैं क्या थे, क्षत्रिय थे जो मूलतः कर्नाट अर्थात उत्तरी कर्नाटक के निवासी थे। अलग अलग मत हैं, लेकिन हमें कोई खास मतों को नहीं जानना है कि कहाँ से आए थे, कैसे आए थे। संस्थापक सामंत सेन है, लेकिन इसकी कोई उपलब्धि वगैरह है नहीं। इसके बाद आया विजय सेन। विजय सेन के बारे में हम देखेंगे तो इसने कलिंग के राजा कलिंग के राजा अनंतवर्मन चोडगंग से मित्रता स्थापित करने के कारण इसने चोडगंग सखा भी कहते हैं। तो चोडगंग सखा देखिए इंपॉर्टेंट है। चोडगंग सखा किसको बोलते हैं? विजय सेन को बोलते हैं। आगे जब देखेंगे तो बल्लाल सेन आएगा। बल्लाल सेन ने क्या किया था? गौड़ेश्वर की उपाधि धारण की थी। गौड़ेश्वर जो थी वो पालों की कह सकते हैं कि राजकीय उपाधि थी, पाल शासक इसको धारण करते थे, लेकिन ये सेन वंश के शासक बल्लाल सेन ने भी ये गौड़ेश्वर की उपाधि धारण की थी। और कहते हैं कि इसने अपनी, इसने स्मृतियों के पर आधारित, जैसे मनुस्मृति वगैरह आप जैसे सुनते हैं ना, उसी तरीके से उस, उन पर स्मृतियों पर आधारित इसने दान सागर तथा खगोल विज्ञान पर अद्भुत सागर नामक ग्रंथ की रचना की। और लेकिन अद्भुत सागर को जो पूर्ण करता है वो इसका पुत्र लक्ष्मण सेन पूर्ण करता है, तो याद रखिएगा लक्ष्मण सेन इसको आगे चल करके पूरा करेगा। और कहते हैं इसने क्या किया था, कुलीनवादी सामाजिक आंदोलन भी चलवाया था, याद रख सकते हैं। बाकी ये अपने पिता की तरह शैव मतानुयायी था। अब इसके बाद जब हम देखेंगे जो शासक आएगा वो होगा लक्ष्मण सेन। लक्ष्मण सेन ने क्या किया, राजधानी गौड़ को बनाया, क्योंकि गौड़ पहले से थी, आगे चल करके लखनौती भी बनाता है और फिर पूरी तरीके से इनकी राजधानी जो है छत विछत हो जाती है, चूँकि इसके काल में बख्तियार खिलजी अटैक कर देता है। तो आइए देखते हैं आखिर कहानी क्या है। कहते हैं लक्ष्मण सेन ने क्या किया था, काशी में, पुरी में तथा प्रयाग में विजय की थी और वहाँ पर विजय स्तंभ की स्थापना की थी। तो देखिए काशी हो गया, काशी की बात करें, चाहे वो प्रयाग की बात करें, चाहे वो पुरी की बात करें, इन जगहों पर इसने विजय वगैरह की और विजय करके इसने क्या किया, यहाँ पर विजय स्तंभ भी स्थापित किए। लेकिन इसके काल की महत्वपूर्ण घटना यही है कि जिसमें क्या होता है, ये सेन वंश जो है पूरी तरीके से छत विछत हो जाता है। इसके काल में अटैक होता है बंगाल पे बख्तियार खिलजी का। तो क्योंकि इसी टाइम पे जब हम देखेंगे तो बख्तियार खिलजी का आक्रमण हुआ और लक्ष्मण सेन भागकर दक्षिण पूर्वी बंगाल भाग गया। तो कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी का अटैक जब इसके काल में होता है तो लक्ष्मण सेन भाग करके दक्षिण पूर्वी बंगाल भाग गया। देखिए यहाँ पर अटैक हुआ लखनौती के पास में, तो भाग करके कहाँ चला गया, यहाँ आ गया, तो दक्षिण पूर्वी बंगाल में चला गया और यहीं से कुछ दिनों में शासन चलाता वलाता है। बाकी आगे चल करके 20 से 25 वर्ष इसके पुत्र वगैरह चलाते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है। और फिर यहीं से क्या होता है कि जब देखेंगे हम तब इसका शासन जो है सेन वंश खत्म हो जाता है और पूरी तरीके से बंगाल में जो है वो मुस्लिम सत्ता स्थापित हो जाती है। और इस काल में जब हम देखते हैं तो मिनहाज सिराज की बात करेंगे तो मिनहाज सिराज ने अपनी पुस्तक तबकात नासरी में लक्ष्मण सेन को हिंद का खलीफा कहा है। तो हिंद का खलीफा किसको कहा जाता है?
लक्ष्मण sen को। लक्ष्मण sen को क्या बोलते हैं? हिंद का खलीफा बोलते हैं। ये देखिए इंपॉर्टेंट लाइन मैं बता रहा हूँ आपको, हिंद का खलीफा किसको बोलते हैं? तो किसको बोलते हैं? लक्ष्मण sen को। और मैं बता दूं कि जो अटैक हुआ था ये बख्तियार खिलजी का, ये जब हम देखेंगे तो जब दिल्ली सल्तनत की स्थापना के समय जो शुरुआती दिनों में अटैक किया गया था, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, दिल्ली सल्तनत की स्थापना के कुछ समय पहले इस पर अटैक किया गया था। तो क्योंकि वो अपना साम्राज्य विस्तार करने की और अग्रसर थे, इसलिए उन्होंने अटैक किया था। आगे जब हम बात करेंगे तो इसमें लक्ष्मण sen ने क्या किया था, बहुत सारे कवियों को इसने रा, राजाश्रय मतलब कि आश्रय दे रखा था, जिनमें कवि लेखक सब थे, जिसमें से थे जयदेव, जिनकी कविता है गीत गोविंद और चंद्रलोक। गीत गोविंद को हम जितना इम्पोर्टेंट कर सकते हैं कर लीजिए, पूछा जा सकता है जयदेव की रचना गीत गोविंद है, तो गीत गोविंद किसकी रचना है, बाकी किसके काल के थे, तो लक्ष्मण sen के काल में थे। धोई की रचना पवनदूतम या पवनदूत बोलते हैं, पवनदूतम भी बोलते हैं। और हलायुध की ब्रह्म सर्वस्व, या इनका प्रधान न्यायाधीश तथा मुख्यमंत्री भी था हलायुध। श्रीधर दास की सदुक्ति कर्णामृत भी इनकी इंपॉर्टेंट है, सदुक्ति कर्णामृत श्रीधर दास की है। अब हम बात करेंगे उड़ीसा के गंग वंश, क्योंकि मैं बता दूं कि गंग वंश की जो ये जो आप देखेंगे तो आपको मैप में दिखेगा ये वाला हिस्सा जो है ये गंग मतलब कि उड़ीसा के आसपास का क्षेत्र। यहाँ पर बहुत से शासक आए हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है उनकी जब बात करेंगे तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट वंश है, इसको बोलते हैं सोम वंश। इन्हें उड़ीसा का निर्माता कहा जाता है। तो उड़ीसा का निर्माता किसको बोलते हैं? सोम वंश के लोगों को उड़ीसा का निर्माता कहा जाता है। और कहते हैं सोमवंशी जो शासक थे वो त्रिकलिंगाधिपति की कहा गया है, वो उपाधियाँ वगैरह इसकी धारण करते थे। और इसका संस्थापक जो था वो सोमवंश का महाभवगुप्त जन्मेजय था। आगे हम देखेंगे तो गंगवंश आएगा, संस्थापक जो है वज्रहस्त पंचम है। और इसके बाद हम जब देखेंगे तो शासक आया राजराज देवेंद्र वर्मा। इसके बाद हम देखेंगे तो आया अनंत वर्मा चोडगंग। ये थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी इन दोनों को कोई मतलब है नहीं याद करना। अनंत वर्मा चोडगंग की कुछ घटनाएं हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। और इसकी उपाधि जो थी वो उत्कल स्वामी मतलब कि उड़ीसा का स्वामी, और गंग चूड़ामणि भी बोलते हैं। ये गंग अर्थात पूर्वी गंग बोला जाता था, पूर्वी गंग, पूर्वी गंग वंश था। और इसकी खास इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको जाननी है, इसने जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पूछा जा सकता है कि उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो उड़ीसा के जगन्नाथ मंदिर का निर्माण जो पुरी में स्थित है वो अनंत वर्मा चोडगंग ने करवाया था। और कहते हैं कि इस जो अनंत वर्मा है, अनंत वर्मा के अभिलेखों में इस वंश की उत्पत्ति को विष्णु से जोड़ा गया है, तो ये याद रखिएगा विष्णु से जोड़ा गया है। और इस वंश को परम ब्राह्मण भी कहा जाता है। तो परम ब्राह्मण किस वंश को कहा जाता है, तो बोलते हैं पूर्वी गंग वंश को।
पूर्वी गंग वंश को बोलते हैं। तो इसमें देखिए अब इंपॉर्टेंट क्या है, मैं दोबारा अंडरलाइन किए दे रहा हूँ। इंपॉर्टेंट चीज़ों को आप सबसे पहले आप देखिए इस पेज में आप जयदेव को याद रखिए, धोई को याद रखिए, हलायुध, ये तीन इंपॉर्टेंट हैं। बाकी बात करेंगे तो त्रिकलिंगाधिपति कौन, मतलब कि किसको बोला गया, तो सोमवंश के शासकों के, ये इंपॉर्टेंट है। और अनंत वर्मा चोडगंग ने क्या किया था, जगन्नाथ मंदिर की निर्माण किया था। ये लाइन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इतना आप याद रखिए, बाकी कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी जो ये जो कवि जो मैंने बताया ना, इनको आप याद रखिएगा कि किसके काल के हैं, लक्ष्मण सेन के। अब हम और बात करेंगे तो इसमें जब हम देखेंगे इस पेज में तो हमें देखने को मिलेगा, सबसे पहले याद रखिए सेन वंश का संस्थापक कौन था, सामंत सेन, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी इसके, इसको क्या बोलते हैं, चोडगंग सखा बोलते हैं विजय सेन को। और इसमें और जब हम देखेंगे तो ये दान सागर और अद्भुत सागर किसकी रचना है, बल्लाल सेन की है, ये याद रखिएगा। और कुलीनवादी सामाजिक आंदोलन किसके काल में चला, बल्लाल सेन के टाइम पे चला। और किसके शासन काल में बख्तियार खिलजी का अटैक हुआ, लक्ष्मण सेन के काल में हुआ। और बाकी किसे हिंद का खलीफा बोला जाता है, लक्ष्मण सेन को बोला जाता है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप याद रखिए। तो सेन वंश फिलहाल इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी जो मैंने आपको बताई हैं। जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम बात करेंगे राजपूत वंश की। राजपूत वंश जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो है गुर्जर प्रतिहार। तो आप लोग देखने के लिए रेडी रहिए। नेक्स्ट वीडियो जो हमारा आने वाला है उसमें हम बात करने वाले हैं गुर्जर प्रतिहार वंश के बारे में। काफ़ी अच्छा वीडियो होगा। तो जिस तरीके से अब हम जैसे ही नॉर्थ इंडिया के जितने भी वंश वगैरह रहे उनको जैसे ही ख़त्म करके उत्तर भारत के बाद हम तुरंत सीधे दक्षिण भारत की तरफ आएंगे और दक्षिण भारत की क्या स्थिति थी उनका हम जिक्र करेंगे। उसमें चेर, चोल, पांड्य की बात की जाएगी, राष्ट्रकूट, पल्लव और इन सब के जितने भी वंश रहे हैं उन सब की बात हम आपको करेंगे और काफ़ी अच्छे से बताने की कोशिश करेंगे। और आपको क्योंकि परीक्षा में देखेंगे तो दक्षिण भारत से जो प्रश्न आते हैं वो आपके लगभग गलत हो जाते हैं, जल्दी सही नहीं हो पाते हैं। दक्षिण भारत की शैली, कला शैली के बारे में भी हम आपको बताएंगे कि आखिर कौन सी कला शैली दक्षिण भारत में पनपी और उनके कौन-कौन से प्रमुख मंदिर वगैरह रहे हों, इन सब की बात हम दक्षिण भारत में करेंगे। तो फिलहाल सेन वंश के इस वीडियो में फ़िलहाल आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।